Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में मैं आपको एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 12b करवाऊंगी। 12b एक्सरसाइज का ये वीडियो सेकंड पार्ट है। इससे पहले मैं क्वेश्चन 1 टू 5 ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। इस वाली वीडियो में हम क्वेश्चन 6 टू 8 करेंगे। चलो क्वेश्चन करते हैं 6। क्वेश्चन 6 में कुछ ऐसी फिगर दी हुई है, इसका हमें एरिया फाइंड आउट करना है। इसको ना हम तीन अलग अलग शेप्स में तोड़ेंगे। एक लाइन मैंने ऐसे ड्रॉ कर दी और एक ऐसे मैं ड्रॉ कर देती हूँ। इस तरह से ये रेक्टेंगल 1 बन जाता है और ये रेक्टेंगल 2 और लास्ट वाली फिगर क्या है हमारी, ट्रायंगल 3। इन तीनों का अलग अलग एरिया निकालेंगे और लास्ट में हम उनको ऐड कर देंगे। अभी हम सबसे पहले निकालते हैं area of rectangle 1, that is equal to area of rectangle क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। यहाँ पे लेंथ देखिए, रेक्टेंगल 1 की लेंथ की बात कर रहे हैं। देखो बी से सी तक की दूरी ही 10 है। 10 हम नहीं लेंगे लेंथ, क्योंकि हमने देखो इसको आगे ड्रॉ किया था, ये हम निकालेंगे। देखो ए से जी तक की दूरी है 27 और ई से एफ तक की दूरी है 9। 27 में से 9 आप माइनस करोगे तो क्या आएगा, 18 सेंटीमीटर इंटू 4 सेंटीमीटर। इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा 72 स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल 2 निकालते हैं। एरिया ऑफ रेक्टेंगल 2 रूल वही होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ। यहाँ पे लेंथ देखिए ई से एफ तक की दूरी 9 दी हुई है, मल्टीप्लाई बाई जी से एफ तक की दूरी देखो यहाँ लिखा हुआ है 15 सेंटीमीटर। 9 को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 135 square centimetre. Area of triangle that is equal to 1 upon two into base into height. देखो इस ट्रायंगल का कोई भी मेजरमेंट दिया नहीं है, थोड़ा सा माइंड लगा के हमें खुद से पता करना है, ठीक है। इसका बेस अगर हम फाइंड आउट करें तो देखो यहाँ से यहाँ तक की लाइन 15 दे रखी है, ठीक है, बट यहाँ से यहाँ तक की लाइन कितनी है, 8। तो 15 में से 8 गया तो 7, और इधर देखो यहाँ से यहाँ तक की लाइन कितनी है, 4 सेंटीमीटर। 7 में से 4 गया तो 3 सेंटीमीटर इसका बेस है। इसी तरह से हम हाइट भी निकालेंगे, ध्यान रखना। देखो ए से जी तक की दूरी है ट्वेंटी सेवन, वहीं बी से सी तक की दूरी है टेन, मतलब ट्वेंटी सेवन में से टेन गया तो कितना रह गया सेवनटीन। और ई से एफ तक की दूरी है नाइन, सेवनटीन में से नाइन चला गया तो कितना रहता है एट, तो यहाँ आएगा एट सेंटीमीटर। ठीक है, टू के टेबल से काटते हैं, फोर जब पे चला जाता है, यहाँ से हमारे पास आता है ट्वेल्व स्क्वायर सेंटीमीटर। हम तीनों फिगर का एरिया निकाल चुके हैं। अब हम लिखेंगे area of given figure. Given figure का एरिया कैसे निकालेंगे? सबसे पहले हम लिखते हैं area of rectangle one plus area of rectangle two, ठीक है, then plus area of triangle. देखो रेक्टेंगल वन का एरिया क्या आया था सेवेंटी टू स्क्वायर सेंटीमीटर, उसमें प्लस करेंगे रेक्टेंगल टू का area one hundred thirty five square centimetre plus उसमें करेंगे ट्राइंगल का एरिया ट्वेल्व स्क्वायर सेंटीमीटर। इन सबको प्लस करते हैं तो आता है two hundred nineteen square centimetre. Question seven देखिए, यहाँ हमें hexagon A B C D E F का एरिया निकाल के देना है। दो तरीके से निकालना है। पहला तरीका वो क्या कह रहा है कि इसको हमें स्प्लिट करना है दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में और एक रेक्टेंगल में। जैसे कि हमने पहले भी ये क्वेश्चन किया था, सेकंड वाले क्वेश्चन में किया था ना, उसी तरह से एक तो नीचे देखो यहाँ लाइन खींच दो तो मैं एक ट्रायंगल ये बन रहा है और एक ये बन रहा है। इस तरह से इस फिगर को तोड़ने के बाद इन तीनों का हम एरिया निकालेंगे और देन उसको प्लस कर देंगे। तो सबसे पहले हम निकालते हैं area of triangle, of triangle A B F, that is equal to one upon two into base into height. ये फॉर्मूला लगाएंगे one upon two into base. देखिए ये कितने का है, एक्चुअल में मेरे से नीचे की फिगर थोड़ी सी रह गई, यहाँ पे ऐसे दे रखा है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। तो बेस है इसका, ये भी टेन होगा, ये भी टेन होगा, तो यहाँ हो गया टेन सेंटीमीटर, ठीक है। और इस ट्रायंगल की हाइट देखो, ये जो दे रखा है फोर सेंटीमीटर, ये इस ट्रायंगल की हाइट है। टू के टेबल से काटते हैं, ये फाइव जब पे चला जाता है। फाइव सेंटीमीटर को फोर सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है ट्वेंटी स्क्वायर सेंटीमीटर। अब जो नीचे वाला ट्रायंगल है वो कॉन्ग्रुएंट है, then area of triangle C D E, उसका एरिया भी कितना आएगा? 20 स्क्वायर सेंटीमीटर। इसके बाद हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालते हैं। एरिया ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की लेंथ कितनी दी हुई है? 10 सेंटीमीटर। 10 इंटू ब्रेथ कितना दिया हुआ उसकी, देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी 7 सेंटीमीटर दे रखी है, 7 सेंटीमीटर। 10 सेंटीमीटर को 7 सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा?
70 square centimetre.
अब यहाँ हम लिखते हैं area of hexagon that is equal to area of two congruent triangle plus area of rectangle. पहले वाले ट्रायंगल का एरिया कितना था? 20 स्क्वायर सेंटीमीटर। दूसरे वाले ट्रायंगल का एरिया भी 20 स्क्वायर सेंटीमीटर और रेक्टेंगल का एरिया कितना था? 17 स्क्वायर सेंटीमीटर। इनको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? 110 स्क्वायर सेंटीमीटर। अभी हम सेवन क्वेश्चन का बी पार्ट करेंगे। उसमें ये बोला था कि हमें दो कॉन्ग्रुएंट ट्रैपिज्म में तोड़ना है इसको। तो मैं ए से डी तक की लाइन खींचूं, देखो एक ट्रैपिज्म ये हो गया, एक ट्रैपिज्म ये हो गया, ठीक है। सेवन क्वेश्चन का पार्ट बी है ये, ठीक है। यहाँ लिखेंगे हम area of two congruent trapezium. मैंने यहाँ ही साथ के साथ टू लगा दिया, जो ट्रैपिज्म का एरिया होगा उसको मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूंगी, ठीक है। देखो मैंने टू ट्रैपिज्म का एरिया लिया है, इसलिए मैंने इसको टू से मल्टीप्लाई करना है। ब्रैकेट के अंदर ट्रैपिज्म का रूल मैं रख देती हूँ, ठीक है। One upon two into height into sum of parallel side. देखो यहाँ पे अंदर राउंड ब्रैकेट है, इसलिए मुझे बाहर स्क्वायर ब्रैकेट लगाना चाहिए। ये वाला ब्रैकेट हटा के स्क्वायर ब्रैकेट लगाते हैं, ठीक है। Two square bracket one upon two into height क्या है, देखो ट्रैपिज्म कुछ इस तरह से बन रहा है, ए से बी, बी से सी, सी से डी और फिर ए, ये, ये ट्रैपिज्म बन रहा है, ठीक है। तो हाइट कहाँ होगी, ऐसे ये हाइट होगी। आप देखोगे यहाँ से यहाँ तक की दूरी टेन दे रखी है, तो अगर हमें आधी दूरी चाहिए तो हम क्या लेंगे, फाइव, ठीक है।
मल्टीप्लाई, अभी सम ऑफ पैरेलल साइड हम लिखेंगे तो देखो पूरी दूरी तो है जो वो कि पंद्रह है, मतलब बड़ी वाली साइड तो पंद्रह है, उसमें प्लस करेंगे छोटी वाली साइड, ये यहाँ तक की दूरी कितनी है सेवन। अभी मैं आगे सोल्व करती हूँ इसको। वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव अपॉन टू हो गया, इंटू फिफ्टीन को सेवन के साथ ऐड करते हैं तो क्या आता है ट्वेंटी टू। टू की टेबल से काट देते हैं, ये इलेवन ज़ा पे चला जाता है, टू इंटू फाइव इंटू इलेवन, तो यहाँ से हमारे पास आता है वन हंड्रेड टेन स्क्वायर सेंटीमीटर। देखो हमने दो अलग-अलग तरीके से निकाला, बट उस फिगर का जो एरिया है वो सेम है, वो कितना है one hundred ten square centimetre. Question eight देखिए, the perimeters of a square and regular hexagon are equal. Square और हेक्सागन का पैरामीटर इक्वल है। Find the ratio of the area of the hexagon to the area of square. तो हमें रेशियो फाइंड आउट करके देना है। सबसे पहले हम लिखते हैं perimeter of the square. Square का पेरीमीटर क्या होता है, फोर इंटू साइड, जिसको हम फोर ए बी बोलते हैं, ठीक है। Perimeter of the regular hexagon भी लिख सकते हो आप, ठीक है। मैं यहाँ सिर्फ हेक्सागन लिख रही हूँ। हेक्सागन का पेरीमीटर क्या होता है, सिक्स इंटू साइड। यहाँ सिक्स के साथ हम ले रहे हैं बी, ठीक है, और डालते हैं according to the question. Question में बोला गया था कि ये जो दोनों पेरीमीटर है ना वो इक्वल है, तो उसी का यूज़ हम करेंगे। सिक्स बी इक्वल है फोर ए के, देन बी की वैल्यू क्या आएगी, four A divide by six. Okay, अभी हम लिखेंगे area of hexagon. Hexagon का एरिया ऊपर क्यों ले रहे हैं, क्योंकि उसमें क्वेश्चन में बोला था कि हेक्सागन का रेशो बताना है स्क्वायर के साथ, स्क्वायर का एरिया हम नीचे लेंगे, ठीक है, अपॉन एरिया ऑफ स्क्वायर। अब यहाँ पे रूल लिख देंगे। हेक्सागन का एरिया क्या होता है, six into under root three upon four into side का स्क्वायर, ठीक है। और स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर।
अभी हम रूल में रखते हैं six into under root three upon four into, देखो हेक्सागन की साइड हमने बी ली थी ना, बी की वैल्यू हमारे पास क्या आई थी, फोर ए अपॉन सिक्स, इसलिए इसको दो बार इसी से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, और स्क्वायर की साइड क्या है, देखो स्क्वायर का पैरामीटर हमने फोर ए लिया था, तो हमारे पास साइड क्या आ गई, ए। अभी हम आगे करते हैं, जो ये अपॉन में है ना, ये बाहर से नीचे हम लेके आएंगे, six into under root three upon four into four A into four A, नीचे सिक्स आ गया, एक और सिक्स नीचे आ गया, ये दोनों सिक्स हम नीचे ले आए। और ऑलरेडी क्या है नीचे बाहर से ए इंटू ए, ठीक है। अभी हम कट करते हैं, सबसे पहले हम सिक्स से सिक्स को काट देते हैं, ठीक है, और ए से इस ए को काट दिया, फोर से फोर को काट दिया, इस वाले ए से इस ए को हमने काट दिया, टू की टेबल से काटते हैं, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब हम इनको मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं, two into under root three upon three. हमसे क्वेश्चन में रेशो पूछा था, इसको आपको पता ही है रेशनल नंबर को रेशो में कैसे लिखते हैं, ऊपर वाला नंबर आगे लिखा जाता है, two under root three ratio three, ये हमारा आंसर है। आप लोगों की सेल्फ प्रैक्टिस 12 भी कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like then press like button and share with your friend. I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.